बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम स्टूडेंट्स। <clears throat> अच्छा जी, आज हम Adomian decomposition Method से एक और differential equation सॉल्व करेंगे। ये differential equation भी ऑर्डिनरी differential equation है और इसको हम Airy's Equation कहते हैं। तो ये इक्वेशन दिखने में कैसे होती है? ये इक्वेशन होती है u, u double prime x. ये डबल प्राइम तो सेकंड डेरिवेटिव को शो कर रहा है और ब्रैकेट में एक्स ये शो कर रहा है कि यू जो है वो फंक्शन है एक्स का। U double prime of x is equals to x into u of x। यानी अगर कभी भी ऐसा हो कि यू का डबल डेरिवेटिव हो, यानी डिपेंडेंट वेरिएबल का, और यहाँ पे डिपेंडेंट वेरिएबल हो राइट हैंड साइड पर और एक्स उससे मल्टीप्लाई हो रहा हो, ठीक है, जो इंडिपेंडेंट वेरिएबल है, तो ऐसी इक्वेशन को हम Airy's Equation कहते हैं। और ये इनिशियल वैल्यू प्रॉब्लम होती है, साथ में कुछ कंडीशन भी दी हुई है, ठीक है। ये कंडीशन दी हुई है कि u at zero is equals to a and u prime at zero is equals to b। तो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है, इसका मतलब ये है कि u की वैल्यू है a when x is zero, यानी जब x की वैल्यू ज़ीरो है तो u की वैल्यू a है। और इसका मतलब ये है कि u prime जो है वो बराबर है b के, जबकि x की वैल्यू है ज़ीरो। इन दोनों कंडीशन में ख़ास बात ये है कि x की वैल्यू फिक्स है, और जब इस तरह की कंडीशंस होती हैं जिसमें इंडिपेंडेंट वेरिएबल जो कि यहाँ पे x है इसकी वैल्यू फिक्स हो, तो ऐसे प्रॉब्लम को हम कहते हैं इनिशियल वैल्यू प्रॉब्लम। तो ये एक इनिशियल वैल्यू प्रॉब्लम है और अब हम इस इनिशियल वैल्यू प्रॉब्लम को टैकल करेंगे by using the Adomian decomposition method. तो पहला स्टेप Adomian decomposition Method में ये होता है कि जी इसको हम ऑपरेटर की फॉर्म में लिखेंगे, ठीक है जी। तो मैं इसको यूँ लिख सकता हूँ जी L और ये u is equals to x into u, और यहाँ पे L को मैं डिफाइन करूँगा कि L क्या है, ठीक है, where L is d square u over d x square। और ये इस तरह से क्यों है? क्योंकि देखें ये u का सेकंड डेरिवेटिव है, तो u के से पहले मैंने L लिख दिया और ये जो L है ये हमारा डिफरेंशियल ऑपरेटर है जो कि बराबर है d square over d x square, यानी हम d square over d x square को L से ज़ाहिर कर रहे हैं, ठीक है। अगर ये फर्स्ट ऑर्डर डेरिवेटिव होता तो हमारा L कैसे होता? हमारा L होता d over d x। अगर ये थर्ड ऑर्डर होता तो फिर हमारा L होता यूँ d cube over d x cube, ठीक है। तो फिर वक्त चूँकि ये सेकंड ऑर्डर डेरिवेटिव है तो इसको हम यूँ लिख सकते हैं एल यू, और एल को हमने कहा है कि जी ये सेकंड ऑर्डर डिफरेंशियल ऑपरेटर है, ठीक है जी। हाँ, अच्छा जी, तो ये हमने क्या किया कि सबसे पहले इस differential equation जो है जो दी हुई है उसको आपने ऑपरेटर की फॉर्म में लिख देना है, ये ऑपरेटर की फॉर्म में लिख देना है। जब आप ऑपरेटर की फॉर्म में लिखेंगे तो उसके बाद आपने इनवर्स अप्लाई करना है, लेकिन इनवर्स पहले हम डिफाइन करेंगे। देखें एल हमने डिफाइन किया है कि ये d square over d x square के बराबर है, जो कि एक ऑर्डिनरी डिफरेंशियल ऑपरेटर है, और ये इस इस ऑपरेटर के ज़रिए हम डेरिवेटिव फाइंड करेंगे सेकंड ऑर्डर। तो आपको पता है कि डेरिवेटिव और इंटीग्रेशन ये जो है ये ऑपोजिट है, ठीक है, और इनवर्स प्रोसेस है एक तरह से, ठीक है। और तो अगर मैं आपसे कहूँ कि एल जो है यानी जो ऑपरेटर है वो डी ओवर डी एक्स है, तो इसका जो इनवर्स है वो क्या होगा? इनवर्स बराबर होगा इंटीग्रल ज़ीरो से एक्स डी एक्स, ठीक है स्टूडेंट्स। लेकिन अगर मैं आपसे कहूँ कि हमारा जो ऑपरेटर है वो सेकंड ऑर्डर का है इस तरह से, तो इसका जो इनवर्स होगा वो कैसे होगा? वो डबल इंटीग्रल होगा इस तरह से, double integral zero to x, दोनों की लिमिट ज़ीरो टू एक्स होगी और हमें दो दफ़ा डी एक्स लिखना पड़ेगा। इसी तरह से अगर हमारा जो लीनियर ऑपरेटर है एल वो फ़र्ज़ करे थर्ड ऑर्डर का है इस तरह से, तो जो इनवर्स ऑपरेटर होगा वो क्या होगा जी? ट्रिपल इंटीग्रल होगा ज़ीरो टू, और लिमिट सब की ज़ीरो टू एक्स होगी, और यहाँ पे हम लिखेंगे तीन दफ़ा डी एक्स, ठीक है। तो Adomian डिकम्पोजिशन में सबसे पहले हम ये करते हैं कि जी फर्स्ट और पहले हम जो भी इक्वेशन दी होती है differential equation, चाहे वो ओडी हो चाहे पीडी हो, उसको हम ऑपरेटर की फॉर्म में लिखते हैं। और फिर सेकंड स्टेप में हम क्या करते हैं, सेकंड स्टेप में हम ये करते हैं कि हम आ, दोनों साइड्स पर ऑपरेट करा देते हैं एल इनवर्स, ठीक है। तो operating L inverse on both sides of above equation, ठीक है स्टूडेंट्स, अब हम क्या करेंगे, ये L inverse L U is equals to L inverse x into u, इस तरह से। अब <clears throat> ये स्टेप ज़रा रिलेटिवली थोड़ा सा ट्रिकी है, आपने यहाँ फोकस करना है। ये एल इनवर्स अप्लाई हो रहा है एल यू पर। एल खुद क्या है, एल को चेक करें, एल सेकंड डेरिवेटिव है, तो क्या मैं इसको यू लिख सकता हूँ? एल इनवर्स, एल की जगह ये लिख देता हूँ इस तरह से डी स्क्वायर, ये मैं समझाने के लिए ऐसा कर रहा हूँ दिस, ठीक है। जैसे जैसे आप लोग की प्रैक्टिस होती जाएगी फिर आप ये चीज़ें डायरेक्ट लिखते जाएंगे। तो मैंने एल की जगह दोबारा ये लिख दिया चूँकि सेकंड डेरिवेटिव है। अब इनवर्स ऑपरेटर इस पर अप्लाई करना है। इस इनवर्स ऑपरेटर का मतलब है कि हमें ये वाली कहानी है, तो एल इनवर्स का मतलब ये है कि मुझे इस वक्त दो दफ़ा इसको इंटीग्रेट करना है। तो आप देखें ये सेकंड डेरिवेटिव है, इसको मैं एक दफ़ा इंटीग्रेट करूँगा, लिमिट अप्लाई करूँगा ज़ीरो टू एक्स, और फिर दोबारा मैं इसे इंटीग्रेट करूँगा। ठीक है, तो मैं इसको यूँ लिखता हूँ, देखें ये मैंने एल इनवर्स की जगह लिख दिया है। ठीक है स्टूडेंट्स, और ये डेरिवेटिव अपनी जगह पे, ये मैं यहाँ लिख रहा हूँ d square u over d x square d x d x is equals to L inverse और ये यू। ठीक है स्टूडेंट, तो ये मैंने क्या किया है, ये मैंने किया ये है कि ये जो एल इनवर्स है इसकी जगह मैंने ये लिख दिया। ठीक है, ये double integral zero to x और दो दफ़ा डी एक्स। अच्छा जी, अब ये डबल इंटीग्रल हम करेंगे स्टेप बाय स्टेप। पहले इनर इंटीग्रल हल करेंगे, अंदर वाला ये वाला, ठीक है, और यहाँ से हम एक फॉर्मूला बना देंगे। हम नेक्स्ट क्वेश्चंस में हम ऐसा कभी भी नहीं करेंगे, हम एक दफ़ा फॉर्मूला ड्राइव करेंगे और फिर डायरेक्ट लिखेंगे। तो ये ज़ीरो टू एक्स। अब बच्चों देखें ये सेकंड डेरिवेटिव है। सेकंड डेरिवेटिव को अगर आप एक दफ़ा इंटीग्रेट करोगे तो वो फर्स्ट डेरिवेटिव में कन्वर्ट हो जाएगा। ठीक है, तो इसी तरह से अगर आप जैसे मिसाल के तौर पे कोई आपसे कहे कि इसका क्या होगा इंटीग्रल, इसका, तो ये डेरिवेटिव ख़त्म हो जाएगा, इसका रिजल्ट जस्ट ये फंक्शन you आएगा, ठीक है। एक दफ़ा इंटीग्रेट करें तो जब आप एक दफ़ा इंटीग्रेट करेंगे तो ये सेकंड ऑर्डर है, एक ऑर्डर कम हो जाएगा, फर्स्ट ऑर्डर में कन्वर्ट हो जाएगा। जब आप दूसरी मरतबा इंटीग्रेट करेंगे तो ये इसका सेकंड ऑर्डर भी ख़त्म हो जाएगा, ये जस्ट फंक्शन you रह जाएगा। तो इसको मैं अब इंटीग्रेट करने जा रहा हूँ इसको, तो ये बचेगा क्या, ये बचेगा u prime of x u, और लिमिट क्या है जी, ज़ीरो से x d x is equals to L inverse x into u. तो मैंने क्या किया है, मैंने जस्ट जब इसको इंटीग्रेट किया तो सेकंड ऑर्डर था, तो उसको जब एक दफ़ा इंटीग्रेट करेंगे तो ये वाई डबल प्राइम था, वाई प्राइम बन गया, और लिमिट क्या है ज़ीरो टू एक्स। अब ये लिमिट अप्लाई करेंगे जी, लिमिट अप्लाई करेंगे तो जहाँ जहाँ एक्स आ रहा है वहाँ मैं लिखूँगा एक्स, और जहाँ जहाँ ज़ीरो आ रहा है, जहाँ जहाँ एक्स आ रहा है पहले एक्स लिखूंगा और फिर वहाँ ज़ीरो लिख दूंगा, ठीक है। Fundamental theorem of calculus apply करेंगे तो पहले अपर लिमिट, इसको हम अपर लिमिट कहते हैं, पहले अपर लिमिट अप्लाई करेंगे तो ये आएगा you prime of x, फिर हम माइनस लगाते हैं, फिर लोअर लिमिट, तो u prime of zero d x is equal to inverse operator x into u. अब आप ज़रा यहाँ देखिएगा अपने क्वेश्चन में u prime of zero में दिया हुआ है, u prime of zero की वैल्यू है b, तो यहाँ मैं लिख दूंगा b, या फ़र्ज़ करें मैं अभी यहाँ नहीं लिखता b, ठीक है, ताकि एक फॉर्मूला ड्राइव हो जाए, u prime of x minus u prime of zero और ये d x L inverse x into u, ठीक है स्टूडेंट्स। अब दोबारा इसको इंटीग्रेट करेंगे, जब दोबारा इंटीग्रेट करेंगे, अब ये फर्स्ट ऑर्डर है, जब मैं इसको इंटीग्रेट करूंगा तो ये फर्स्ट ऑर्डर डेरिवेटिव भी ख़त्म हो जाएगा, जस्ट you रह जाएगा। तो इसका रिजल्ट क्या आएगा, इसका रिजल्ट आएगा you of x, derivative ख़त्म हो जाएगा और लिमिट होगी ज़ीरो से एक्स माइनस। यहाँ पे आपने थोड़ा सा फोकस करना है। अच्छा, u prime of zero का क्या मतलब है? U prime of zero का मतलब ये होता है कि आप u का डेरिवेटिव निकालें इस तरह से d u over d x, फिर जहाँ जहाँ x आ रहा है वहाँ आप ज़ीरो पुट कर दें। तो ये बुनियादी तौर पे क्या होता है, ये बुनियादी तौर पे होता है एक कांस्टेंट, ठीक है स्टूडेंट्स। तो ये कांस्टेंट है, तो u prime of zero constant होता है, तो कांस्टेंट पे तो कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, जब आप इंटीग्रेट करेंगे साइन ऑफ इंटीग्रेशन से बाहर आ जाएगा इस तरह से u prime of zero और इंटीग्रल बचेगा ज़ीरो से x d x is equals to L inverse x into u. तो ये याद रखिएगा कि u prime of zero ये क्या है, कांस्टेंट है, ठीक है। इसका मतलब है कि u का फर्स्ट डेरिवेटिव और फिर आपने x की जगह ज़ीरो पुट करना है तो इसका रिजल्ट कांस्टेंट आता है, तो ये कांस्टेंट है। dx का इंटीग्रल हमें सबको पता है कि x होता है, ठीक है। अगर मैं dx को इंटीग्रेट करूँगा तो इसका रिजल्ट x होता है, ठीक है। तो बेसिक इंटीग्रेशन आपको आनी चाहिए। आगे बढ़ते हैं जी। अच्छा, यहाँ पे फंडामेंटल थ्योरम ऑफ कैलकुलस कैसे लगाएंगे? पहले आप इसको अपर लिमिट कहते हैं, इसको लोअर लिमिट। पहले अपर लिमिट अप्लाई करेंगे तो u जहाँ जहाँ x आ रहा है वहाँ x, फिर माइनस, फिर u जहाँ जहाँ x आ रहा है वहाँ zero, yes, minus u prime of zero as it is, d x का जो इंटीग्रल होता है वो x होता है और ये ज़ीरो से x, L inverse x into u. अब हमें करना ये है u of x as it is minus u of zero minus u prime of zero, जहाँ जहाँ x आ रहा है वहाँ मैंने x लिखना है, फंडामेंटल थ्योरम ऑफ कैलकुलस, ये x, x की जगह x तो x ही आएगा, फिर माइनस जहाँ जहाँ x आ रहा है वहाँ zero, x minus zero is equals to L inverse x into u. इसको मज़ीद सिंप्लीफाई करते हैं और देखते हैं क्या आता है, ठीक है। तो ये u of x minus u of zero minus x u prime of zero is equals to x into u का ये हमने L inverse of x into u. तो यहाँ पे इसको ज़रा एनालाइज करें, इसको क्या मैं यूँ लिख सकता हूँ, u of x minus x u prime of zero minus u of zero is equals to L inverse x into u, इस तरह से मैंने लिख दिया। अच्छा, ये जो लेफ्ट हैंड साइड आई है मेरे पास, ये ये असल में किसको सिंप्लीफाई करके आई है, इसको L inverse L into u. अब यहाँ से हम एक फॉर्मूला बनाए जाएंगे, ठीक है, ये चेक कीजिएगा, ये था एल इनवर्स और फिर एल यू। इसको जब मैंने सिंप्लीफाई किया तो सिंप्लीफिकेशन के नतीजे में ये चीज़ आ गई है। तो यहाँ पर अब हम एक फार्मूला बनाएंगे कि कभी भी अगर आपका जो डिफरेंशियल ऑपरेटर है वो सेकंड ऑर्डर का हो, इस तरह d square over d x square, तो जो इनवर्स ऑपरेटर होगा वो डबल इंटीग्रल की फॉर्म में होगा। इस तरह ज़ीरो टू एक्स उसकी लिमिट होगी, zero to x d x d x.
और अगर इस तरह की सिचुएशन आ जाए कि आपने इनवर्स ऑपरेटर अप्लाई किया हो एल इंटू you पे, ठीक है, जैसे कि यहाँ पे था L inverse L into U, तो ऐसी सिचुएशन में जो इसका रिजल्ट आएगा वो आपको डायरेक्ट लिखना है। कैसे लिखना है जी? U of x minus x u prime of zero minus u of zero, ये डायरेक्ट रिजल्ट लिखेंगे हम। लेकिन अच्छा, ये एक फॉर्मूला हो गया हमारा। फ़र्ज़ कर लेते हैं कि हमारा जो ऑपरेटर है एल वो फर्स्ट ऑर्डर का है, इस तरह डी ओवर डी एक्स, तो जो इनवर्स ऑपरेटर होगा वो कैसे होगा? वो इस तरह से होगा, यूँ, क्योंकि जो इनवर्स ऑपरेटर है वो डिपेंड करता है ऑपरेटर पर, जो हमने डिफरेंशियल ऑपरेटर है डिफाइन किया हुआ है उस पर। तो ये फर्स्ट ऑर्डर डिफरेंशियल ऑपरेटर है तो जो इंटीग्रल होगा उसमें एक इंटीग्रल होगा, अगर सेकंड ऑर्डर होगा तो फिर डबल इंटीग्रल, थर्ड ऑर्डर होगा तो फिर तीन इंटीग्रल। अब अगर ऐसी सिचुएशन आ जाए कि आपने <clears throat> एल इनवर्स लेना हो एल यू का, <clears throat> तो इसका रिजल्ट क्या आएगा? तो इसका रिजल्ट मुझे जहाँ तक याद पड़ता है हमने पिछले लेक्चर में किया था, ठीक है, और इसका रिजल्ट आता है u x minus u of zero. तो ये दो फॉर्मूले आपने याद रखने हैं कि कभी भी एल यू पर अगर मैं एल इनवर्स अप्लाई करूँगा तो रिजल्ट आएगा u of x minus u of zero, अगर L first order differential operator है, और अगर सेकंड ऑर्डर डिफरेंशियल ऑपरेटर है तो वो ये आएगा, ठीक है। ये हमने यहाँ ड्राइव कर लिया। अब होता ये है कि <clears throat> जो हमारे पास Adomian decomposition है उसमें आप पहले ऑपरेटर की फॉर्म में लिखते हैं, फिर आप इनवर्स ऑपरेटर लगाते हैं, और जब भी आप इनवर्स ऑपरेटर लगाते हैं तो यहाँ देखिएगा इस तरह की सिचुएशन बनती है। तो एल इनवर्स एल यू, तो हमेशा एल यू का एल इनवर्स होता है यहाँ पे, ठीक है। तो इसको सिंप्लीफाई करने का तरीका क्या होता है? इसको सिंप्लीफाई करने का तरीका ये होता है कि ये डिपेंड करता है कि ये जो एल है ये फर्स्ट ऑर्डर है, सेकंड ऑर्डर है या थर्ड ऑर्डर है, ठीक है। अगर फर्स्ट ऑर्डर है तो उसका रिजल्ट ये होगा u x minus u of zero, और अगर सेकंड ऑर्डर है ये एल तो फिर u of x minus x u prime of zero minus u of zero, ठीक है। ये आपके पास रिजल्ट होता है। तो चूंकि ये सेकंड ऑर्डर था तो इसलिए हमारे पास ये रिजल्ट आया। अब जो थर्ड स्टेप है वो ये है कि इसमें से आपको you of x को बिल्कुल हम अलग करेंगे और जो इनिशियल कंडीशंस दिए होंगे वो हम अप्लाई करेंगे। जैसे you of zero क्या दिया हुआ है ए, और you prime of zero क्या दिया हुआ है बी, तो यहाँ हम कंडीशन अप्लाई करेंगे।
minus x, u prime of zero दिया हुआ है बी, यू ऑफ ज़ीरो दिया हुआ a is equals to L inverse x into u. तमाम रकमों को उस तरफ भेज देंगे, यू ऑफ एक्स को अलग कर देंगे हम, तो ये बन जाएगा a plus x b plus inverse operator of x into u. तो ये वो स्टेप था जिसमें हमने यू ऑफ एक्स को बिल्कुल अलग कर दिया है। अब हम ये करेंगे <clears throat> कि अब हमने एक सीरीज़ पढ़ी थी Adomian decomposition के पहले लेक्चर में हमने एक सीरीज़ पढ़ी थी कि जो सॉल्यूशन होता है, जैसे यू ऑफ एक्स है, इस यू ऑफ एक्स को मैं एक इनफाइनाइट सीरीज़ की सूरत में लिख सकता हूँ। यू ऑफ एक्स की जगह मैं लिख दूँगा कि यू ऑफ एक्स जो है ये हमारा बराबर होगा समेशन डीकम्पोजिशन सीरीज़ हमने उसे कहा था ज़ीरो से infinity u n of x, ठीक है। और इसको मैं ज़रा रिकॉल करके एक्सपेंड कर देता हूँ ताकि आप लोग को <clears throat> थोड़ा रिकॉल हो जाए। तो मैं इसको यूँ लिख सकता हूँ यू ऑफ एक्स जो कि हमारा सॉल्यूशन है ये बराबर होगा, अगर एन की जगह मैं ज़ीरो पुट करूँ तो ये आ जाएगा u naught of x plus फिर एन की जगह वन, फिर एन की जगह टू, इस तरह से एक्सपेंड करेंगे, फिर एन की जगह थ्री, और ये सिलसिला ऐसे इन्फिनिटी तक जाएगा। अच्छा, एक बात याद रखिएगा, ये यू ऑफ एक्स जो है ये हमारा सॉल्यूशन है, this is our required solution, ठीक है। तो <clears throat> ये जो यू ऑफ एक्स है ये इस इनफाइनाइट सीरीज़ के बराबर है। जितनी ज़्यादा आप टर्म्स लेंगे उतना ज़्यादा एक्यूरेट सॉल्यूशन आएगा, ये बात याद रखिएगा। अगर आप दो टर्म्स लेंगे और एक बंदे ने तीन टर्म्स ली हुई हैं तो जिसने तीन टर्म्स ली हुई हैं उसका सॉल्यूशन आपसे ज़्यादा एक्यूरेट होगा, किसी ने चार ले ली उसका सॉल्यूशन ज़्यादा एक्यूरेट होगा। तो हम इसकी कन्वर्जेंस की तरफ नहीं जा रहे, इस तरह की चीज़ों की तरफ हम नहीं जा रहे हैं, ठीक है। वो इस कोर्स से आउट है वो कहानियाँ, वो <clears throat> फिर जब हम कोई Advanced Engineering Mathematics का कोई सेकंड पार्ट शुरू करेंगे तो उसमें फिर हम डिस्कस कर लेंगे। तो बहरहाल फिल वक्त जो है वो ये है कि ये हमारा रिक्वायर्ड सॉल्यूशन है और रिक्वायर्ड सॉल्यूशन को हमेशा हम लिखते हैं एक इनफाइनाइट सीरीज़ की सूरत में, और ये इनफाइनाइट सीरीज़ की सूरत में इस तरह लिखा जाता है summation n runs from zero to infinity u n of x, ठीक है। अब आपने ये इनफाइनाइट सीरीज़ जो है ये पुट करनी है in above equation, put in above equation. असल में हमारा मकसद अब ये कंपोनेंट्स मालूम करना है, इसको इनिशियल अप्रोक्सीमेशन भी कहते हैं यू नॉट ऑफ एक्स को, ठीक है। ये u naught, u one, u two, u three ये हमें फाइंड करना है, ठीक है। तो चलते हैं जी, फिर ये जब u naught, u one, u two, u three find हो जाएंगे, इसको इक्वेशन स्टेरिक कह देते हैं, फिर हम इसमें पुट कर देंगे तो हमारा सॉल्यूशन आ जाएगा। अच्छा जी, तो यू ऑफ एक्स की जगह मैं ये पुट कर दूंगा, ये जो इनफाइनाइट सीरीज़ है, तो मैं you x की जगह पुट कर दूंगा u naught plus u one plus u two plus u three plus dot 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 is equals to a plus x b plus L inverse x into u. ठीक है, ये मैंने सॉरी यहाँ यू नहीं आएगा, यहाँ आएगा summation n runs from zero to infinity u n of x. ठीक है, अच्छा लास्ट टाइम हमने डिस्कशन की थी इसमें कि जो हमारा इनफाइनाइट <clears throat> जो हमारा सॉल्यूशन होता है वो असल में एक सीरीज़ की फॉर्म में होता है। ठीक है, और इस सीरीज़ का हमने स्पेशल नाम रखा था कि ये डिकम्पोजिशन सीरीज़ होती है, और इस डिकम्पोजिशन सीरीज़ के बहुत सारे कंपोनेंट्स होते हैं, जैसे u naught, u one, u two, u three, इस तरह से बहुत सारे कंपोनेंट्स होते हैं इसके। और हमने ये बात भी डिस्कस की थी कि इसमें जो you not होता है, ठीक है, ये हम कैसे फाइंड करते हैं। ठीक है, तो ये भी देखते हैं अब हम। अच्छा, फिल वक्त हम इस you not पे दोबारा भी गुफ्तगू करेंगे। इस वक्त जो एल इनवर्स से बाहर जो भी है ये हमारा you not है, ये एल इनवर्स। जो भी इनवर्स ऑपरेटर होगा, याद रखें जो भी इनवर्स ऑपरेटर होगा और उस ये इसका आर्गूमेंट कहलाता है ऑपरेटर का, ये जो इसके अंदर लिखा होता है ये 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 इस इनवर्स ऑपरेटर का आर्गूमेंट है। इस आर्गूमेंट में चेक करें कि कहीं पर यू नज़र आ रहा है आपको, यू एन. अगर यू एन आपको नज़र आ रहा है तो इसका मतलब है इसके बाहर जो भी है वो you not है। ठीक है, तो you not हमारा क्या हुआ, देयरफॉर you not हमारा हुआ ए प्लस एक्स बी। और मैंने आप लोगों को एक रिकरेंस रिलेशन बनाने का तरीका सिखाया था कि बाकी क्या रह गए, u one, u two, u three, u four, ये हम कैसे निकालते हैं। इसके लिए हमने एक फार्मूला बताया था आप लोगों को। अच्छा जी, जब आपने you not निकाल लिया ना तब आप इसको भूल जाएं, इसको समझे ये है ही नहीं, इस चीज़ों को भूल जाएं आप, और बाकियों को देखते हुए हमें रिकरेंस रिलेशन, रिकरेंस रिलेशन बनाना है। कैसे बनाएंगे, u one, u two, u three up to u infinity. इसको मैं लिखूंगा यू के प्लस वन, अभी मैं इसको एक्सप्लेन करता हूँ, is equals to, इसको भूल जाएं क्या रह गया जी, this x. यहाँ से समेशन को ख़त्म करें, ठीक है, रिकरेंस रिलेशन बनाने के लिए आपको यहाँ से समेशन को ख़त्म करना होगा। और यहाँ के प्लस वन लिखा है तो अंदर लिखेंगे के, अगर ये आप के लिखेंगे तो अंदर एक कम लिखेंगे, ठीक है। तो यहाँ मैं लिखूँगा यू के और k की वैल्यू कहाँ से स्टार्ट होगी, k की वैल्यू स्टार्ट होगी ज़ीरो से, ठीक है, k is greater than और इक्वल टू ज़ीरो। ये हमारा एक रिकरेंस रिलेशन बन गया। अच्छा जी, अब हम k की वैल्यू पुट करेंगे ज़ीरो, जब ज़ीरो पुट करूँगा तो यहाँ हो जाएगा क्या जी, k ज़ीरो पुट करेंगे तो ये बन जाएगा u one, u one is equal to L inverse x u naught, और you not हमें पता है ये रहा, तो u one is equals to this x और ये है ए प्लस एक्स बी, इस तरह से ये ए प्लस एक्स बी आ गया, ठीक है स्टूडेंट्स। अब हम क्या करेंगे, इस एक्स को अंदर मल्टीप्लाई कर लेंगे, एल इनवर्स ये बन जाएगा a x plus x square b, ठीक है। अब इस एल इनवर्स का क्या मतलब है, एल इनवर्स का मतलब ये है कि इसे हमें दो दफ़ा इंटीग्रेट करना है, ठीक है। लेकिन इंटीग्रेट करने का तरीका ये होगा कि हम दो दफ़ा इंटीग्रेट एक साथ नहीं कर सकते हैं। हम जब भी इंटीग्रेट करेंगे इसको तो हम एक साथ इंटीग्रेट नहीं कर सकते हैं, हमें एक दफ़ा इंटीग्रेट करना होगा, उसका जो रिज़ल्ट आएगा उसको फिर दोबारा इंटीग्रेट करेंगे, ठीक है। तो किस तरह से होगी इंटीग्रेशन इसकी, ये देखिएगा। ये मैं लिखूंगा u one is equals to, दो दफ़ा इंटीग्रेट करेंगे इसको, zero to x a x x square b d x d x. तो पहले हम अंदर वाले इंटीग्रल को एवोल्यूएट करेंगे, फिर बाहर वाले को। तो पहले हम इस इंटीग्रल को एवोल्यूएट करेंगे, ठीक है, और बाहर वाले को ऐसे ही रहने दें। You one बाहर वाला इंटीग्रल एज It is, उसका डी एक्स भी लिख दें, अंदर हम इंटीग्रेट करेंगे। तो बताएं ए एक्स का इंटीग्रल क्या होगा जी, ये होगा a x square by two, और एक्स स्क्वायर बी का बी तो कांस्टेंट है, एक्स स्क्वायर का एक्स क्यूब बाई थ्री, और लिमिट क्या होगी ज़ीरो टू एक्स। अब फंडामेंटल थ्योरम ऑफ कैलकुलस लगेगा, ठीक है, fundamental theorem of calculus F T C लगाएंगे हम, और वो क्या है कि जहाँ जहाँ एक्स आ रहा है यहाँ पे, वहाँ हम पहले अपर लिमिट पुट करेंगे। लेकिन यहाँ पर जो Adomian डिकम्पोजिशन में वो इंटरेस्टिंग बात यह है कि अपर लिमिट एक्स ही होती है, ठीक है। अगर यहाँ टू होता तो जहाँ जहाँ एक्स आ रहा होता वहाँ मैंने टू ही पुट करना था। तो पहले मैं ये अपर लिमिट पुट करूँगा तो उससे तो कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, यही आएगा, जहाँ जहाँ एक्स है वहाँ मैंने एक्स ही पुट करना है, तो उससे तो फ़र्क आया पड़ेगा नहीं। B x cube over three, दिस, फिर माइनस, जहाँ जहाँ अब एक्स अभी लोअर लिमिट पुट करेंगे हम, माइनस लगा के इस पूरे में हम लोअर लिमिट पुट करेंगे। लोअर लिमिट है ज़ीरो, यहाँ ज़ीरो पुट करूँगा, ये दोनों टर्म ज़ीरो हो जाएंगे, तो लिखने की ज़रूरत ही नहीं है, ठीक है, जस्ट हो जाएगा डी एक्स। अब इसको इंटीग्रेट करेंगे, u one is equal to a upon two constant, x square का क्या होता है जी, x cube over three plus b over three constant, ये हो जाएगा एक्स की पावर फोर ओवर फोर, ठीक है जी। तो ये क्या बन जाएगा, फोर इंटू थ्री ट्वेल्व, और लिमिट क्या होगी जी, ज़ीरो टू एक्स। अब इस पूरे में जहाँ जहाँ एक्स आ रहा है वहाँ हमने ये अपर लिमिट पुट करनी है एक्स, उससे तो कोई फ़र्क पड़ेगा नहीं। और इस पूरे में जहाँ जहाँ एक्स आ रहा है वहाँ मैं पुट करूँगा ज़ीरो, तो यहाँ भी ज़ीरो पुट करूँगा, यहाँ भी ज़ीरो, पूरा ज़ीरो हो जाएगा। तो पहले अपर लिमिट पुट कर, पुट करेंगे, फिर माइनस, फिर लोअर लिमिट। मगर लोअर लिमिट पुट करने की इसलिए ज़रूरत नहीं है कि उससे ये सारी टर्म ज़ीरो हो रही हैं, तो हम डायरेक्ट लिख देंगे कि u one is equals to a x cube upon six plus b x की पावर फोर अपॉन ट्वेल्व, ठीक है स्टूडेंट्स। तो ये हमारे पास आ गया you one. अच्छा जी, ये याद रखिएगा कि you not हमेशा डायरेक्ट निकलता है, जैसे हमने ये you not निकाला था, और फिर you not की जो टर्म्स हैं उनको आप एक तरह से रिमूव कर दें। ये u one, u two, u three, u four, इसकी जगह आप लिख दें यू के प्लस वन, और ये एल इनवर्स एक्स, और जहाँ समेशन है समेशन को हटा दें, एन की जगह लिख दें के, ठीक है, ये के, तो ये आपका रिकरेंस रिलेशन बन जाता है, और के की वैल्यू ग्रेटर और इक्वल टू ज़ीरो होगी, ठीक है। फिर के की वैल्यू आप ज़ीरो पुट करें तो यहाँ के की जगह ज़ीरो पुट करें, zero plus one one u one आ जाएगा। फिर के की जगह वन पुट करें, one plus one u two आ जाएगा। इस तरह के की जगह आप वैल्यूज पुट करते जाएंगे और डिफरेंट ये जो u naught, u one, u two, u three है, ये इस इनफाइनाइट सीरीज़ की जो कि हमारा सॉल्यूशन है इसके कंपोनेंट्स हैं, ये u naught, u one, u two, u three, ठीक है। तो हम you one निकाल चुके हैं। अब you to के लिए हम क्या करेंगे जी, you to के लिए हम करेंगे के पुट करेंगे वन इस रिकरेंस रिलेशन में। मैं इसको हाईलाइट कर देता हूँ। ये रिकरेंस रिलेशन में हम पुट करेंगे जी के की जगह वन, के की जगह वन पुट करेंगे तो क्या बनेगा, you to हो जाएगा एक्स और ये you one हो जाएगा। अच्छा, इसको रिकरेंस रिलेशन क्यों कहते हैं? रिकरेंस रिलेशन इसको यू कहते हैं कि ये ज़रा आप गौर से देखिएगा, you not ये रहा, ये you one है। You one मालूम करने के लिए you not का पता होना ज़रूरी है, वो हमें पता था, हमने यहाँ पुट कर दिया, ये you one आ गया। अब आप ये you to का फॉर्मूला देखें, you to बराबर है L inverse x u one, तो you to मालूम करने के लिए आपको you one पता होना चाहिए, you three मालूम करने के लिए you to का पता होना चाहिए, you three मालूम कर you to का, you four मालूम करने के लिए you three का पता होना चाहिए। इसका मतलब ये है कि अगर हम इस सीरीज़ को देखें इस तरह से, ये जो इनफाइनाइट सीरीज़ है जिसको हम डीकम्पोजिशन सीरीज़ कहते हैं, अगर इसको आप गौर से इस तरह देखें तो ये यू है, तो you not तो डायरेक्ट आ जाता है। फिर you one मालूम करने के लिए हमें क्या चाहिए, प्रीवियस वाली term u naught, u two मालूम करने के लिए प्रीवियस वाली टर्म चाहिए, you three मालूम करने के लिए प्रीवियस वाली टर्म चाहिए। तो जब भी आपको सक्सीडिंग टर्म्स के लिए प्रीसीडिंग टर्म चाहिए हो, यानी जब आगे की टर्म आप उसी वक्त मालूम कर सकते हो जब पिछली वाली टर्म मालूम हो, ठीक है, तो ऐसे रिलेशन को हम कहते हैं रिकरेंस रिलेशन, ठीक है। तो ये रिकरेंस रिलेशन है। बहरहाल ये you to है, ये एल इनवर्स एक्स और you one हमने निकाला हुआ है जी, you one हमारे पास ये रहा, ये you one, ये you one मैं यहाँ पुट कर दूंगा a x cube upon six plus b x की पावर, तो यहाँ मैं पुट करूँगा a x cube over six plus b x की पावर फोर ओवर ट्वेल्व। एक्स को अंदर ले जाएंगे, क्या बनेगा, ए एक्स की power four upon six b x की पावर फाइव अपॉन ट्वेल्व। और इस एल इनवर्स का मतलब ये है कि आपने इसको दो दफ़ा क्या करना है, इंटीग्रेट करना है, ठीक है, इसको दो दफ़ा इंटीग्रेट करना है। तो दो दफ़ा इंटीग्रेट करने के बाद जो रिजल्ट आ रहा है वो मैं डायरेक्ट लिख रहा हूँ, ए एक्स की power six over one eighty plus b x की power seven upon five zero four, ये आपका आ गया you to, ठीक है। तो हमारे पास you one भी है, you to भी है और you not भी है। तो देयरफॉर हमारा जो सीरीज़ है you of x, जो रिक्वायर्ड सॉल्यूशन है वो बराबर किसके था, u naught plus u one plus u two plus dot dot dot. इसमें वैल्यूज पुट करें जी, you not क्या आया था, a plus b x, u one हमने फाइंड किया था a x cube upon six plus b x की power four upon twelve plus u two ये रहा ए एक्स की power six over one eighty plus b x की power seven upon five zero four plus dot dot dot. फिर मैं बता चुका हूँ जितनी ज़्यादा टर्म्स आप लेंगे उतना ज़्यादा एक्यूरेट सोल्यूशन आएगा, मगर फिल वक्त हमारी डिस्कशन ये नहीं है कि हमें कितनी टर्म्स लेनी चाहिए, ठीक है। आ, उस पर हमें अगर टाइम मिला तो मैं एंड पे ज़रूर इस पर गुफ्तगू करूँगा। बहरहाल फिल वक्त अगर आप पेपर पॉइंट ऑफ व्यू से या आप एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से करना चाह रहे हो तो तीन चार टर्म्स इनफ है। U of x is equals to जितने भी टर्म्स हैं जिनमें ए आ रहा है उनको एक साइड पे रखें, ए इसमें से कॉमन निकालें, क्या बचेगा जी one plus x cube over six plus x की power six upon one eighty plus dot dot dot. यानी <clears throat> मैंने ए की टर्म्स को, उन टर्म्स को कलेक्ट किया जिनमें ए आ रहा है। देखिए ना, यहाँ ए एक्स क्यूब है, यहाँ एक्स की पावर फोर है, आगे ए को होगा, फिर आगे भी ए होगा, तो मैंने ए की टर्म्स में से ए को कॉमन निकाल दिया, तो यहाँ क्या रह गया वन, यहाँ रह गया एक्स क्यूब अपॉन सिक्स, यहाँ रह गया एक्स की power six upon one eighty. आगे वाली टर्म्स में भी ए होगा, उससे आगे भी ए होगा, लिहाज से उसके लिए मैंने डॉट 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 लगा दिया। अब बी की टर्म्स में से बी कॉमन निकाल लेंगे, बी, तो यहाँ बचेगा एक्स, यहाँ बचेगा एक्स की पावर फोर अपॉन ट्वेल्व, यहाँ बचेगा एक्स की power seven upon five zero four, और आगे भी कुछ होगा वो हमें पता नहीं है, लिहाजा हम डॉट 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 लगा देंगे कि ये सिलसिला ऐसे ही चलता रहेगा। तो ये जो हमारे पास एक इनफाइनाइट सीरीज़ आई है, ये एक्चुअली इस जो हमने एक इक्वेशन ली हुई थी जिसको हमने कहा था Airy Equation, ये उस Airy Equation का सॉल्यूशन है, इस इक्वेशन का, ठीक है। तो ये हमने एक और ओडी सॉल्व की है by using Adomian decomposition method. और देखें, मेरा तो बस एक सिंपल सी सजेशन मेरी ये है कि आप जब लेक्चर टू सुना करें तो उसके लिए आपको लेक्चर वन का आना ज़रूरी है, फिर थ्री के लिए बाकी दो का आना ज़रूरी है। अगर आपकी बेस अच्छी नहीं होगी तो फिर लाजिम बात है हम आगे ठीक से बढ़ नहीं पाएंगे। तो कोशिश करें कि लेक्चर को आप सीक्वेंस वाइज सुनें, ठीक है, उसे अच्छी तरह समझें, और अगर कहीं पर भी कहीं पर भी किसी तरह की भी कंफ्यूजन है तो ठीक है, तो मुझसे मेरे व्हाट्सएप नंबर पे आप राब्ता कर सकते हैं, zero three four three two triple zero five six seven, ठीक है। नेक्स्ट लेक्चर के लिए, ठीक है, ये लेक्चर यहाँ पे एंड हो गया। नेक्स्ट लेक्चर के लिए अल्लाह, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़ व नासिर।